नमस्कार दोस्तों, आज हम दो ब्लॉकबस्टर मुवीज का कंपारिसन करने वाले हैं KGF Chapter 2 और लियो दोनों ही फिल्म्स ने ओडियन्स के दिल जीत लिये हैं लेकिन सवाल ये है कि कौन सी मुवी है ज्यादा पावरफुल और इंपाक्टफुल चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं कहानी की KGF Chapter 2 रॉकी भाई के स्ट्रगल और उसकी एंपायर बिल्डिंग जर्नी का कंटिनुएशन है ये मुवी रिवेंज, पावर और इमोशनल एलमेंट से भरी हुई है वहीं पहल लियो एक intense thriller है जिसमें विजे का character एक dark और mysterious background से आता है दोनों मुवीज की कहानियां अपने अपने तरीके से अलग और gripping है लेकिन KGF की scale और backdrop थोड़ी ज़्यादा grand लगती है अगर direction और cinematography की बात करें तो दोनों मुवीज visually stunning है KGF Chapter 2 को प्रशान्थ नील ने direct किया है जिसमें raw energy और massive scale को highlight किया गया है हर एक short grand और impactful लगता है लेकिन लियो को लोकिश कनागराज ने direct किया है और उन्होंने sleek stylish visuals के सत एक modern cinematic experience दिया है action sequences काफी tight और sharp हैं जो audience को edge of the seat excitement देते हैं अब बात करते हैं acting performances की यश ने Rocky भाई का character इतने धमाकेदार तरीके से निभाया है कि लोग उन्हें अब real life में भी Rocky के नाम से याद करते हैं यश का screen presence और dialogue delivery काफी powerful थी वहीं विजाई का Leo में एक layered और complex character देखने को मिला विजाई ने अपने intense acting और charismatic style से audience को impress किया दोनों actors अपने roles में perfect fit हैं लेकिन याश का Rocky भाई एक iconic character बन चुका है action scenes की बात करें तो KGF chapter 2 के fight sequences massive और larger than life है explosions, high octane stunts और slow motion shots काफी impactful थी लेकिन Leo में action थोड़ा ज्यादा realistic और grounded था जो इससे एक अलग charm देता है music भी दोनों हुआ है उनों movies का strong point रहा है KGF का background score energetic और goose bumps देने वाला था जबकि Leo का music suspense और tension build करता है तो दोस्तों दोनों ही movies अपने अपने जगापर जबरदास्थ हैं KGF chapter 2 एक epic सागा है जिसमें massive scale और larger than life storytelling है जबकि Leo एक tight thrilling experience देता है दोनों movies अलग genres को represent करती है एक period action drama और एक modern day thriller तो आपको कौन सी movie ज़्यादा पसंद आई comments में जरूर बताएं और अगर आपको ये video पसंद आई हो तो like करें, share करें और subscribe करना न भूलें मिलते हैं next video में